एशियाई बाजारों से कर लेते हैं। इस वक्त अगर हम एशियाई बाजारों की शुरुआत देखें तो काफ़ी मजबूत होते हुए नजर आ रही है। करीब अठहत्तर अंक ऊपर है इस वक्त SGX Nifty अठारह के पास कारोबार कर रहा है और बाकी भी जो इंडाइसेस हैं वो अच्छी मजबूती के साथ इस वक्त ओपनिंग करते हुए दिखाई दे रहे हैं। इसके अलावा ग्लोबल मार्केट से कैसे संकेत मिल रहे हैं ये भी समझ लेते हैं। मानसी हमारे साथ जुड़ चुकी हैं पूरी जानकारी लेकर। मानसी, गुड मॉर्निंग, बताइए आज संकेत कैसे मिल रहे हैं?
गुड मॉर्निंग पूजा। अच्छे संकेत विदेशी बाजार से नजर आएंगे। लगातार दो ट्रेडिंग सेशंस अमेरिकी बाजार में यहाँ ब्याज दरों को लेकर जो कमेंट्स आते हुए दिख रहे हैं उसका एक इम्पैक्ट आता हुआ दिख रहा है। आ, कल देर शाम Fed Minutes ने भी एक सिग्नल दिया कि रेट हाइक्स जो है वो स्मॉलर क्वांटिटी में होते हुए दिख सकते हैं और इसी बात या इसी अनाउंसमेंट के बाद हमने देखा कि अमेरिकी बाजार की स्थिति जो है वो और ज़्यादा सुधरती हुई दिखी और जब क्लोजिंग हुई तो भी हरे निशान के साथ डाउ, Nasdaq, S&P में और इनफैक्ट डाउ को अगर देखें निचले स्तरों से जो है रिकवरी के साथ बंद होते हुए दिखे। ऐसे ही कुछ तस्वीर Nasdaq और S&P की तरफ से भी देखने को मिली। इसके अलावा अगर आप देखें Fed Minutes में दरों में साल के अंत और 2023 में छोटी बढ़त के संकेत हैं, तो ये सिग्नल्स Fed Minutes की तरफ से आते हुए दिखे। ब्याज दरों में लगातार बढ़त का असर जो है महंगाई पर अब दिखना शुरू हो चुका है। सेंटिमेंट्स हैं, दिखने ही हैं और वो अब दिखने शुरू भी हो चुके हैं। इस हफ्ते जॉबलेस क्लेम डेटा पर भी फोकस अगर करें 2.4 लाख पर कल ये आते हुए दिखे, जबकि 2.25 लाख का अनुमान हम लगाकर चल रहे थे। लेबर मार्केट में कमजोरी दिखनी शुरू हुई है और अब आपको बता दें यहाँ से फेस्टिवल सीजन भी धीरे धीरे शुरू हो जाएगा। Thanks giving के मौके पर आज यूएस के मार्केट्स जो है बंद रहेंगे, तो कल हमारे पास क्यूज यूएस मार्केट से नहीं होंगे। इस वक्त अगर एशियाई बाजार के हाल को अगर आप देखेंगे, एशियाई बाजार की शुरुआत छियासी अंकों की बढ़त के साथ SGX Nifty में आप कामकाज देखेंगे। इसके अलावा जापान, हांगकांग के मार्केट्स में भी अच्छी शुरुआत आज देखने को मिली है। तो अमेरिकी बाजार की पॉजिटिव क्लोजिंग और एशियाई बाजार की पॉजिटिव शुरुआत जो है इस वक्त सेंटिमेंट्स जो है उसे दुरुस्त बनाती है। यूरोपीय बाजार की अगर बात करें, कल दोपहर को जब यूरोपियन मार्केट्स बंद हुए वहां पर भी हमने पॉजिटिव मोमेंटम ही देखा। अन्य संकेत Fed Minutes में नर्म रुख के संकेत से 10 ईयर यील्ड्स जो है 3.7% के नीचे जाती हुई दिखी है। अब Fed Minutes या ब्याज दरों को लेकर जो भी खबरें हैं, सेंटिमेंट्स आते हुए दिख रहे हैं, इसका अक्रॉस the board एक इम्पैक्ट आता हुआ नजर आ रहा है। डॉलर इंडेक्स में 107 के नीचे के लेवल्स हैं। सोने में निचले स्तरों से तेजी देखने को मिली है, तो बुलियन मार्केट में एक्शन जो है वो अब बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, तो इस पर भी एक बार नजर रखनी होगी। इसके अलावा कच्चे तेल की चाल यहाँ पर कमजोरी नजर आई है, क्योंकि रशियन ऑयल पर प्राइस कैप और यूएस में गैसोलीन इन्वेंट्री बढ़ने के कारण ये दबाव जो है वो देखने को मिला। ब्रेंट पचासी डॉलर के आसपास ट्रेड करता हुआ हम देख चुके हैं, जो कि पहले अट्ठासी डॉलर के आसपास ट्रेड कर रहा था। जी सेवन देशों का रशियन ऑयल पर पैंसठ से सत्तर डॉलर प्रति बैरल के दायरे में प्राइस कैप लगाने का विचार है और इसी खबर के बाद एक सेंटिमेंट बिल्ट होता हुआ दिखा और कच्चे तेल की चाल में जो है कमजोरी आती हुई देखने को मिली है। करीब चार परसेंट की गिरावट यहां पर दिख चुकी है।
इसके अलावा डॉलर इंडेक्स 107 जो था वो 105 है। गोल्ड में हमने देखा एक बढ़त देखने को मिली है। बुलियन मार्केट में एक अपटिक जरूर है और 10 ईयर यील्ड की अगर बात करें 3.7 से 3.6 जो कि अभी हमने आपको बताया। ऑल इन ऑल संकेत अच्छे हैं। कमोडिटी मार्केट्स में एनर्जी पैक में हमने एक गिरावट क्रूड में इन पर्टिकुलर देखी है, लेकिन अगर ग्लोबल सेटअप में अमेरिकी बाजार और एशियाई बाजार की बात करें तो सेंटिमेंट सुधरते हुए और अच्छे खासे इस वक्त नजर आ रहे हैं, ऑफकोर्स Fed Minutes के सिग्नल्स की बदौलत।
बिल्कुल, अब तो फेड्स फेड की तरफ से जो मिनट्स आए हैं उससे जो संकेत मिल रहा है उसके बाद हमने देखा कि ग्लोबल मार्केट निचले स्तरों से यहाँ पर सुधार देखने को मिला। बहुत बहुत शुक्रिया मानसी ये सारी जानकारी देने के लिए। तो काफ़ी बेहतर संकेत है इस वक्त। आगे ब्याज दरों में जो बढ़त तेज़ी से हो रही थी अब उसमें थोड़ी कमी देखने को मिल सकती है। फेड के फैसले का असर अब धीरे धीरे दिखना शुरू भी हो चुका है, कुछ आंकड़े हम देख भी रहे हैं, आ, लेकिन अब नज़र रहेगी फेड की बैठक पर कि किस तरह का फैसला वहां पर निकल कर आता है, लेकिन उसके पहले सेंटिमेंट्स इस वक्त ठीक ही दिखाई दे रहे हैं। एक बार संस्थागत निवेशकों के आंकड़ों पर नजर डाल लेते हैं, उसके बाद हम समझेंगे कि आज भारतीय बाजारों में क्या करना चाहिए। एफआईएस की तरफ से बात करें तो कैश मार्केट में 790 करोड़ की बिकवाली हुई है एफआईएस की। घरेलू निवेशकों ने कैश मार्केट में खरीदारी की 414 करोड़ की। इंडेक्स फ्यूचर में आंकड़ा खरीदारी का ही है करीब 280 करोड़ का। और इंडेक्स ऑप्शन में देखिए तेरह हजार बयासी करोड़ की खरीदारी एफआईएस की तरफ से देखने को मिली है। ये एक्सपायरी का भी पूरा वीक था, नवंबर सीरीज की एक्सपायरी भी आज होने वाली है, तो उस लिहाज से हम देखेंगे कि बाजार में थोड़ा उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है।